है यह लो इस्टुडेंट्स में जोन की यूटूब चनल में आपका फिर से स्वागत है आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले सांडिक के गुरुद्धम के बारे में तो चली चुरुआत करते हैं पहले गुरुद्धम से कि पहला गुरुद्धम कह रहा है यही किसी सांडिक में समस्त पंक्तियों को इस्तंबों में और इस्तंबों को पंक्तियों में बदल दिया जाए तो सांडिक के मान में कोई परिवर्टन नहीं होता है अब इसका मतलब क्या है अगर मेरे पास डिल्टा है एक सांडिक और एक डिल्टा डैस है डिल्टा डैस का मतलब है सांडिक मिरे पास एक डील्टा आ हैं सानिकों देटा से लिखते हैं जैसे यह 3 4 5 और छे हैं तो दील्टाध quem कि 湊गा divided होगा जो प्रत्म पंक्ति है जैसे प्रत्म पंक्ति यह है इसको इस्तर में बदल के तो 3 4 वा डुसरी में को इंतर नहीं आएगा नहीं आएगा दो तो देखी कि आप यहां पहोगा 6 48 हो गया माइनस 5婆 हमारे पास आंसर कितना है माइनस का दो अगर इसको भी हम देखते हैं तो 6oth. आंसर कहाया माइनस का दो का मतलब एक बात पता चलती है कि अगर दी आप सभी पंक्तियों को सभी स्थम्भों में बदल देते हैं तो आपके पास आणने के मान में कोई परिवर्टन नहीं आएगा उधारण के तोर पे हम एक और एक्जम्पल दे सकते हैं जैसे मैं एक एक्जम्पल दे रहा हूँ 3 by 3 कि सन्डिका? 2,3,1,0,5,6,7,8,9 मान लीजिये कि इसका आंसर मान लेते हैं अपने इसका आंसर आ रहा है इसका आ रहा है तो अगर मैं इसकी पंक्तियों को सभी में बदल देता हूं सट्टिंग दरुम क्या कहता है यदि किसी सांडिक में दो पंक्तियों या दो इस्तम्बाऊ को परस पर इंटरचेंज गिया जाए। तो संख्यात वगमान तो वही रहता है, किंतु उसका चिन बदल जाता है। जाता है अब इसका मतलब क्या है एक एक जांपल से देखते हैं एक लेरní तीन बाइठीन के लिए determinant का यह हमारे पास है determinant और इसको में लिख दिया 1, 2, यहाँ पे लिख दिया 4, 0, 5, 1 2, 3, और 4 जैसे यह determinant है और अपने इसको solve कर लेते हैं तो solve करते हैं तो यहाँ पे अपने पास हो जाएगा यह हो गया 1 यह हो गया 5, 20, minus 3, minus 2 यह हो जाएगा 0, minus यह हो जाएगा 17 यह हो जाएगा plus का 4 यह हो जाएगा minus 40 17 और 4 आपके पास हो गये है 21, minus 40, आपको minus करना है तो आपके पास आजाएगा minus का 19 ठीक है? यह आपके पास सी जा गई है, minus का 19, अब हम क्या करते हैं? इसके अंदर क्या करेंगे? कि किसी भी दो पंक्ती या दो इस्तम, दो पंक्ती या दो इस्तम को interchange करेंगे तो मैं यहाँ पर इसको और इसको interchange कर रहा हूँ, यानि कि हम लिख देते हैं इसको 2 3, 4 0, 5, 1 1, 2 और 4, अगर हम इसको लिखके up solve करते हैं तो हमारे पास आएगा 2, यह हो जाएगा 5 और यह हो गया 20, अपने पास यह हो गया माइनस 2 माइनस 3, यह हो जाएगा 0, माइनस 1 यह आपके पास 4, यह हो गया 0, माइनस 5 अब इसको solve करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा 2, यह हो गया 18 माइनस माइनस हो गया प्लस का 3 और यह हो जाएगा 5 और 20 तो अब इसको solve करते हैं अपन 18 दून हो गया 36 36 और 3 और यह माइनस का 20 36 और 3 कितने हो गया 37 39 माइनस का 20 49 माइनस 20 कितना होता है प्लस का 19 देखेगा कि आपकी पास जो पहले आंसर आया है वो माइनस का 19 और अब आंसर निकला तो प्लस का 19 और यहीज चीज कह रहा है कि संक्यत पकमान तो सेम होगा देखे 19 आहां यहां पर भी 19 आहां पर भी लेकिन उसका क्या हो जाता है चिन बदल जाता है यदि किसी भी दो पंक्ति या दो इस्थम को आप चेंज करते हैं कोई भी दो पंक्ति या दो इस्थम को आप इंटर चेंज करेंगे तो उसका जो मान होगा सांडिक का वो विपरित चिन में आएगा अगर प्लस का है तो माइ को सबसे पहले सिंपल साहर देखना है कि कोई भी अगर आपस साढध्यार्य है डडिटर्मिनेंट है तो हमारे पास मत क्या करेंगे जैसे धो तीन चार यहान लिख दिया यहन लिख दिया 5-6 और यहां पर लिख दिया दो तेन और चार तो जब ऐसी सार्णिक आएगी तो इसका answer direct आपको क्या लिखना है 0 लिखना है अगर आप solve भी करेंगे तो इसका answer 0 या आएगा कोई भी 2 पंक्ती या 2 इस्तम हो सकते हैं जरूरी नहीं पंक्ती हो इस्तम भी हो सकते हैं अपने एक और determinant ले लेते हैं अब इसके अंदर एक पॉइंट आपको और याद रखना है कि यदि किसी भी 2 पंक्ती या 2 इस्तम के सभी अव्यव के सभी अव्यव सभी अव्यव अनुपात में समानों सभी अव्यव अनुपात में समानों अब इसका मतलब क्या है आप देखेगा अनुपाथ मैं समा मतलब है कि जैसे मैं लेता हूँ 1 2 4 यहां लेवाने 5 6 7 यहां लेग दिया 2 4 और यहां लेग दिया 8 तब यहां पर ईक बात पता चल रही है कि यहां पर यह जो c1 है यहां पर यह जो c3 है अगर मैं इनके अवयों का अनुपात निकालूं तो ये आएगा एक बटा दो बराबर एक बटा दो बराबर संगत अवयों पहला पहले के साथ दूसरा दूसरे के साथ इसा इसे के साथ तो जब भी ऐसी चीज आ जाती है अगर अनुपात उनके बराबर होते हैं तब भी उसका answer का आएगा जीरो आएगा अब कैसे आएगा वो भी देख लेते हैं तो डिलिटर बराबर इस C3 के अंदर से यहाँ पर C3 में C3 में से दो common ले लेते हैं तो ये दो बार आजाएगा यह बच्जाएगा 1, 2 यह होगे 4 यह होगे 5, 6, 7 और यह हो जाएगा 1, 2 और 4 यह देखें दोनों सेम बन गए पहला और तीसरा तो इसका अंसर गया आएगा जिरू आएगा सिंप्ल सा है, यकोई भी दो पंक्ति या दो इस्तम समान होते हैं या उनके अवयों का अनुपाद समान होता है तो ऊहनी का मान हमेसा सुन्य होगा अब हम चलते हैं आगे फोर्थ नंबर के अंदर किसी सांडिक में एक पंक्ती या एक स्थम के सभी अव्यों को किसी अन्य संक्या सी गुणा कर दिया जाए तो प्राप्त संडिक का मान, मूल संडिक के मान तता संक्या के गुणनफल के बराबर होता है अब इसका मतलब क्या है अब एक्सांपल के तोर पे हमने एक यह डिटर्मेंट ले लिया है और इसका अगर सॉलूशन करते हैं तो पांच दोनी दस माइनस चार यानि कि इसका आँच चला रहा है छे अगर मैं इसको किसी भी संक्या से गुणा कर रहा हूँ देखेगा अगर मैं लिखता हूँ 5 डेल्टा तो आप इसको क्या लिखोंगे 5 इंटू 6 अब आप चाहें तो इस 5 को किसी भी पंक्ति या किसी भी स्थम से भी गुणा करा सकते है यानि कि मैं यह लिख सकता हूँ कि 5 delta is equal to 5 यह गया 2, 4, 1, 5 आप चाहें तो इस 5 को किसी भी एक पंक्ती या एक इस्तम से गुणा होगा यह चीज याद रगेगा सबसे नहीं होगा किसी भी एक पंक्ती या एक इस्तम से तो मैं चाह रहा हूँ कि इसको मैं इस इस्तम से गुणा करवा दूँ तो यह हो जाएगा 2, 1, यह हो जाएगा 20 और यह हो जाएगा 25 अब आप इसको गुणा कर लीजिए तो क्या हैगा 25 इंटू 2 हो जाएगा 50 माइनस का 20 लेकिन आंसर क्या है आपके पास सेम 30 तो जाए तो आप इस परकार से सौल कीजिए कि पहले सांडिक को सौल करके उस संक्या से गुणा कीजिए या फिर उस संक्या को किसी भी एक पंक्ती या एक स्थम से गुणा करके सांडिक को सौल कीजिए अब है हमारे पास गुंदम नमबर 5 किसी सार्णिक में किसी पंक्ती या इस्तम का पड़ते का वियाव दो या दो से अधिक संक्याओं का योग हो तो उस सार्णिक को उसकी करम की दो या दो से अधिक सार्णिक के योग के रूप में व्यक्त किया जा सकता है अब इसका मतलब क्या है वो आप देखेगा अगर मेरे पास है A प्लस X, B प्लस Y, C प्लस Z और यहाँ पर है E, F, G, H, I, J यह एक सार्णिक है तो मैं इस सार्णिक को इस परकार से लिख सबता हूँ A, B, C, E, F और यह जी यहाँ H, I, J इस परकार से प्लस यहाँ हम लिख देंगे X, Y, Z E, F, G, H, I, Z तो इस परकार से आप इसको भी लिख सकते हैं दो अलग-अलग सार्णिकों के योग के रूप में सार्णिक का गुंदर्म नमबर है 6 कि किसी भी पंक्ति या इस्तम के परतेक अवयों में किसी अन्य पंक्ति या इस्तम के संगत अवयों का कोई अचर गुणा जोड़ने या कटाने पर मान में कोई परिवर्टन नहीं होता है अब इसका मतलब आप देखेगा कि यदि मेरे पास लिखावा है A, B, C, X, Y, Z और P, Q, R ठीक है और इसको solve करने पर मेरे पास आन्सर आता है capital A अगर मैं किसी भी पंक्ति या किसी भी इस्तom को किसी भी पंक्ति या किसी भी इस्तom को अचर से गुणा करके जोड़न या घटा दूँ मतलब क्या है कि जैसे मैं r1 को लिख रहा हूँ r1 प्लस lambda r3 अब इसका meaning क्या देखेगा इसका meaning क्या है कि जो r3 है r3 का मतलब ये वाला इसको मैं lambda से गुणा कर रहा हूँ लेमड़ा इक चर है और मैं इस r1 के साथ जोड रहा हूँ तो ये क्या बन जाएगा देखेगा जरा ये बनेगा a प्लस lambda c x प्लस lambda z p प्लस lambda r और बाकी चीज़ें ऐसे कैसी बी वाई क्यू सी जैड आगर मैं अब इसका मान निकालने की कोशिस करूंगा तो इसका answer भी क्या आ आएगा मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा ये चीज़ याद रखेगा ये important है हम जो प्रू करने के question करेंगे सित करने के question करेंगे उसमें ये ज्यादा तर यूज किया जाता है ठीक है तो ये important point है चटा अब आगे चलते हैं और next गूंदर में हमार पास येदि किसी ये पंक्ति या इस्तम के संगत सकंडों से गुणा कर दिया जाए तो प्राप्त राशियों का योग किया होता है सुन्नी होता है ये तो आपने पड़ी रखा है कि जैसे अगर A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2 और C3 जैसे एक सान्निक है determinant है हमारे पास तो मैं किसी भी पंक्ति या इस्तम के संखंड निकालता हूँ जैसे मैं यहाँ पर दूसरी पंक्ति के संखंड निकालता हूँ इस पंक्ति के यानि R2 के संखंड निकालता हूँ अगर R2 के संखंड निकालता हूँ और वो आएंगे हमारे पास F21, F22, F23 ये हमारे पास संखंड आ गये हैं और संखं को अपन किसी भी दूसरी पंक्ती जैसे R1 R1 के अव्यों से या फिर R3 के अव्यों से R1 के अव्यों से या फिर R3 के अव्यों से गुणा करके जोडेंगे अब इसका मतलब क्या है वो देखेगा यानि कि मैं लिख सकता हूँ A11 इसमॉल A11 का मतलब है अव्यों ये वाला ये वाला अव्यों F21 प्लस A12 F22 प्लस A13 F23 यानि अगर मैं इसका अंसर निकालने के कोशिस करूँगा तो इसका अंसर के आएगा जीरो आएगा तो ये इंपोर्टेंट पॉइंट है किसी सार्णिक के किसी पंक्ति या इस्ताम के सब भी अव्यों सुन्य हो तो सार्णिक का माने सुन्य हो जाता है ये अगला गुण द्रम है बहुत इजी है 24500720 अब आपको इसको सॉल करने के जरूत निसका अंसर सिदा आप क्या लिखेंगे जिरो लिखेंगे अगर सॉल्ट भी करेंगे तो आंसर जिरो ही आएगा तो यदि किसी पंक्ति या इस्ताम के सब भी अव्यों क्या है सुन्य है तो उसके सार्णिक का माने सुन्य होगा